Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, mapmyindia मतलब ce Info Systems की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से 3.5 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस, पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर लैक्स में है, इनकम 119.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 103.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 82.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 72.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 60.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 48.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 46.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 43 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 34.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 46.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 42 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 34.3 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है बिफोर टैक्स। और अगर हम बात करें गाइस कंपनी के एसोसिएट्स में प्रॉफिट होने के बाद अच्छी ग्रोथ है और नेट प्रॉफिट है जो कि आफ्टर टैक्सेस 38 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 31 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 28 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का 6.96 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम में 417.5 करोड़ का, 23 में 315.7 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 240.9 करोड़ का, 23 में 176 करोड़ का एक्सपेंस में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 175 करोड़ का और 23 में 139 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है जो कि इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। और अगर नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो 134 करोड़ का और 23 में 107.5 करोड़ का जो कि इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का है 24.58 रुपीज़ का, 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट कंसोलिडेटेड में बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया। अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट को कवर करें, इनकम 97.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 87.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 77 करोड़ का इनकम है। इनकम तो इंक्रीज किया है quarter on quarter year on year में। एक्सपेंसेस कंपनी का हुआ है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी का एक्सपेंस है 51.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 44.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 40.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 45.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 43 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 36 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 6.99 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। तो गाइस स्टैंडअलोन हो या कंसोलिडेटेड, क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट जो अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश हुआ है। मैं अगर शेयर की बात करें गाइस तो 199.35 रुपीज़ पे क्लोज की ट्रेड कर रही है और 1% का आज के दिन क्रैश किया।
गाइस कंपनी का रिजल्ट आते ही कंपनी के शेयर में बहुत बुरी तरह से क्रैश हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर हम इसके बात करें गाइस कंपनी के वन वीक में वन परसेंट का प्रॉफिट और वन मंथ में थ्री परसेंट का प्रॉफिट, थ्री मंथ में ट्वेंटी एट परसेंट का और सिक्स मंथ में सिक्सटी थ्री परसेंट की प्रॉफिट देखने को मिल रही है। गाइस इसमें आज के दिन क्रैश किया है, लेकिन sorry guys sorry guys actually मैंने गलती से किसी और शेयर के बारे में बता दिया। एक्चुअली 1946.75 रुपीज़ पे इसका कंपनी का शेयर ट्रेड कर रहा है। और गाइस रिजल्ट आते ही कंपनी के शेयर में 8 परसेंट का प्रॉफिट दिया गया और कंपनी सडन बूस्ट देखने को मिला इसके शेयर में रिजल्ट रिजल्ट आते ही शेयर में। और वन वीक में zero point six three percent का प्रॉफिट है और वन मंथ में फाइव पॉइंट सेवन परसेंट का, थ्री मंथ में three point six point nine percent का, लेकिन सिक्स मंथ में गाइस लॉस है एट परसेंट का। तो गाइस कंपनी देखिए एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया था, लेकिन उसके बाद यहाँ से कंपनी बाउंस बैक कर रहा है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं गाइस तो आप इसमें एंट्री कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, क्योंकि बाउंस बैक कर रहा है, यहाँ से सपोर्ट लिया था और सपोर्ट जो है यहाँ से बाउंस बैक कर रही है और यहाँ से जो है सो अब वापस से जो है सो रिवर्स कर सकता है। इसलिए गाइस आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, आप इसमें होल्ड कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.